हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं म्यूचुअल फंड के बारे में, SBI control fund regular plan growth के बारे में कि आखिर इसमें पैसे को निवेश करना कब चाहिए कि कब नहीं चाहिए और इसी के साथ में कितना हमें यहाँ पर प्रॉफिट होगा कितना नहीं होगा, वो मैं आज की इस वीडियो में आपको सब कुछ बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में आप सीख जाएंगे कि मैंने यहाँ पर कितना पैसा यहाँ पर निवेश किया था और आखिर कितने समय में मुझे यहाँ पर कितना यहाँ पर प्रॉफिट हो चुका है, कि 1 लाख का हो चुका है कि 1 लाख से ऊपर का हो चुका है और कितना पैसे मैंने यहाँ पर निवेश किया था, सारा का सारा कुछ आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा। ठीक है, काफ़ी लोगों के मन में यही सवाल रहता है कि आखिर हमें म्यूचुअल फंड में कब पैसे को निवेश करना चाहिए, इसका कोई समय होता है कि नहीं होता है। ठीक है, अगर आप FD वगैरह करते हैं तो FD से आपको यहाँ पर बढ़कर ही मिलेगा, तो वो कितना बढ़कर मिलेगा सारे के सारे फंडे आज की इस वीडियो में आप यहाँ पर सीखने वाले हैं म्यूचुअल फंड के। ठीक है, अगर आप पैसे को निवेश करना पसंद करते हैं या फिर निवेश करने की सोच रहे हैं, और व्यक्ति को निवेश करना ही चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो छोटी छोटी अमाउंट है, अगर वो निवेश करता रहता है तो वो एक बड़ी अमाउंट बना सकता है और उससे कोई अपने आने वाले समय में उससे कोई काम कर सकता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो को बिना देरी करते हुए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको अपना यहाँ पर प्रॉफिट दिखा देता हूँ और कितना मैंने यहाँ पर निवेश किया था वो भी मैं आपको सब कुछ दिखा देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने अपनी SBI YONO application को ओपन कर लेता हूँ। इस स्क्रीन की यानी कि इस मोबाइल की जो स्क्रीन है आपको बराबर में शो हो रही है। ठीक है, मैं यहाँ पर डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पे सिंपली क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाए 4,47,792 पैसे 34 रुपये। ठीक है, यानी कि 34 पैसे हैं, सॉरी, वो यहाँ पर टोटल अमाउंट है यानी कि 4.5 लाख में लगभग 2,500 कम। ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं और मैंने यहाँ पर रुपए निवेश किया था 3.5 लाख। ठीक है, इसी के साथ में म्यूचुअल फंड वालों ने भी यहाँ पर पैसा काटा था, उन्होंने अपनी फीस काटी थी 1% के हिसाब से। ठीक है, तो यहाँ पर अब आपने ये तो देख लिया, ठीक है, कि हाँ इतना पैसा है। ठीक है, तो चलिए बाकी की बातें हैं मैं आपको यहाँ पर समझाऊंगा ताकि आपको समझने में थोड़ी आसानी हो। ठीक है, म्यूचुअल फंड एक्चुअली में है क्या और किस तरीके से काम करता है, यानी कि हर बैंक होती हैं, ठीक है, तो उनकी जो म्यूचुअल फंड एक स्कीमें होती हैं। ठीक है, जैसे कि अगर आप FD करते हैं तो FD भी एक स्कीम ही है। ठीक है, जैसे कि SBI की अलग स्कीम होती है, PNB की अलग स्कीम होती है, या फिर अन्य बैंकें हैं तो उनकी अलग अलग स्कीमें होती हैं और वो अपना इंटरेस्ट रेट तय करती हैं। कोई बैंक होती है कि एक साल पे आपको 7% देती है और कोई बैंक होती है कि आपको 6% देती है और कोई बैंक होती है जैसे कि बड़ौदा वगैरह, तो ये तो आपको 5.5% ही में निपटा देंगी। ठीक है, अगर SBI में करते हैं तो वो एक साल के लिए आपको 7.25 दे सकती है, यानी कि 1 लाख पर 7,000 रुपये देगी अगर 7% के हिसाब से कोई बैंक देती है तब। ठीक है, तो इसका मतलब ये होता है सीधे सीधे।
ठीक है। क्योंकि काफ़ी लोगों को यही समझ में नहीं आता है कि इंटरेस्ट रेट यानी कि 7,000 रुपये यानी कि 7.2 होता है या फिर 5 होता है, तो इसका मतलब हो गया 7.5 है, तो इसका मतलब है 7,500 रुपये देगी आपको 1 लाख पर एक साल में, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप mutual fund करते हैं और इसी के साथ में एफडी करते हैं तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो इन दोनों में ये डिफरेंस होता है कि जो mutual fund है उसमें एक थोड़ी सी एक रिस्क समझ सकते हैं, ठीक है। और हालांकि इसमें रिस्क भी नहीं होती है, ठीक है, वो भी आप यहाँ पर समझ जाएंगे कि आखिर रिस्क क्या होती है। और एफडी में रिस्क नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि एफडी में एक तय है कि आपको इतना ही पैसा मिलेगा, यानी कि एक साल में अगर आपको 7% दे रही है बैंक तो एक साल में 1 लाख पर आपको 7,000 रुपये मिलना ही मिलना है, ठीक है, वो तो आपका एक फिक्स हो गया, ठीक है। पर mutual fund में ये होता है कि जो भी mutual fund होता है उसका एक मैनेजर होता है, ठीक है। वो मैनेजर कुछ इस तरीके से काम करता है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं चलिए आपको बता देता हूं, जैसे कि अगर आपने यहाँ पर 10,000 रुपये mutual fund में निवेश किए, ठीक है, अब जो भी mutual fund मैनेजर होगा वो क्या करेगा, 10,000 की अपनी जो फीस है वो काट लेगा 1% के हिसाब से, ठीक है। तो उसके 10,000 के करीब 100 रुपये हो जाते हैं, ठीक है। तो 100 रुपये की वो फीस है अपने पास रख लेगा, बाकी के 9,900 रुपये बचे तो वो लगाएगा अलग अलग कंपनियों में, ठीक है। कम से कम 10 कंपनियों में पैसा लगाएगा और 10 कंपनियों में से अगर एक कंपनी लॉस में चले जाती है तो बची बाकी की 9 कंपनी, ठीक है। तो 9 कंपनी में से एक कंपनी वो लॉस के लिए रिपेयर कर देगी, बची 8 कंपनी, तो 8 कंपनी से जितना भी प्रॉफिट होगा वो आपको इसमें देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से एक म्यूचुअल फंड मैनेजर काम करता है। इसी के साथ में बाकी की बातें हैं, मैं चलिए इस पर आपको समझा देता हूं। जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं जो NAV है वो है 248। अब NAV का मतलब क्या होता है, जैसे कि नेट एसेस वैल्यू, ठीक है। यही सारी चीज़ें हैं जो कि तय करती हैं कि आखिर आपके रुपए की जो वैल्यू है वो कितनी है, ठीक है। कहने का मतलब है NAV एक यूनिट होती है। जब भी ये mutual fund स्टार्ट हुआ होगा तो इसके अंदर कुछ फंड ऐड किया गया होगा और उसके अंदर 10 रुपए के हिसाब से NAV बनाई गई होगी और उसके बाद में जितना यहाँ पर फंड ऐड होता जाता है उसी हिसाब से वो NAV high होती जाती है। इसी के साथ में जितना प्रॉफिट होता जाता है, क्योंकि जो भी फंड मैनेजर होता है वो पैसे को होल्ड करके नहीं रख सकता है, ठीक है, वो पैसा लगाएगा ही लगाएगा इतने कंपनियों में, ठीक है। तो ये तो एक थोड़ा सा डर होता है लोगों के मन में, हालांकि ये डर वाली बात नहीं है क्योंकि आपको यहाँ पर प्रॉफिट मिलता ही मिलता है, ठीक है। अब चलिए यहाँ पर जो NAV का मतलब है वो तो आप समझिए गए, इसकी फुल फॉर्म है नेट एसेस वैल्यू और यानी कि NAV एक यूनिट होती है, ठीक है। जब मैंने यहाँ पर यूनिट खरीदी थी तो वो यहाँ पर खरीदी थी 282 रुपये की, ठीक है। इसी के साथ में आज की दौर में यहाँ पर मैंने 1 सितंबर को यहाँ पर mutual fund में निवेश किया था, ठीक है।
2023 में। अब समझो यहाँ पर 2024 चल रही है, तो आज है यहाँ पर 19 मई, ठीक है। तो कहने का मतलब है अभी मुझे यहाँ पर एक साल नहीं हुआ है, तो यहाँ पर लगभग मुझे समथिंग 1 लाख रुपए का यहाँ पर प्रॉफिट इसमें दिखा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा वो भी आपको समझ लिया कि यही नहीं है कि 1 लाख रुपए का आपका प्रॉफिट हो गया, ठीक है। प्रॉफिट यहाँ पर आपको पहली बात तो ये स्कीम आपको बताएगी कि आखिर है ये स्कीम किस तरीके से यहाँ पर कितना यहाँ पर प्रॉफिट दे रही है, ठीक है। तो नीचे में यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि अगर आप एक वीक करते हैं इसमें पैसे को निवेश, ठीक है, तो आपको 2.64 तक आपको यहाँ पर प्रॉफिट मिलेगा। इसी के साथ में अगर आप इसमें म्यूचुअल फंड में अगर आप निवेश कर रहे हैं तो मैं आपको सीधे सीधे बता दूं, इसमें आप लॉन्ग टाइम के लिए करिएगा। लॉन्ग टाइम का मतलब है एक साल से आप कम के लिए मत कीजिएगा इसमें निवेश, ठीक है। अगर आप एक साल से कम के लिए इसमें निवेश करते हैं तो आपको यहाँ पर टैक्स आपको देना होगा गवर्नमेंट को 15%, ठीक है। कहने का मतलब है अगर आपने इसमें 1 लाख रुपए इसमें जमा किया है, ठीक है, तो आपको अगर बीच में पैसे की ज़रूरत पड़ जाती है, ठीक है, और आपका यहाँ पर प्रॉफिट नहीं हुआ है, तो कहने का मतलब है जब प्रॉफिट नहीं हुआ, अगर आपका 1 ही लाख रुपए उसमें रहता है, ठीक है, तो अगर आप उस पैसे को निकालते हैं तो आपको 15% है। एक साल से अगर पहले पहले अगर आप पैसा निकालते हैं वो 1 लाख रुपए को, तो उसमें से आपको 15% गवर्नमेंट को देना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें आपको यहाँ पर लॉस होगा, ठीक है। इसी के साथ में अगर आप एक साल बाद निकालते हैं तो आपको यहाँ पर 10% देना पड़ता है और उसके बाद में यहाँ पर प्रॉफिट हो ही जाता है, ठीक है, क्योंकि प्रॉफिट आपको एक हफ्ते बाद ही दिखने स्टार्ट हो जाता है कि आखिर कितना प्रॉफिट होगा, क्योंकि जब भी आप इसमें पैसे को निवेश करेंगे तो आपको वहाँ पर थोड़े कम होंगे, ठीक है, क्योंकि मेरे भी यहाँ पर कम हुए थे, मैं एकदम चौंक गया यार कि बढ़ने की जगह इसमें कम हो रहे हैं पैसे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बैंक गया, बैंक के जो मैनेजर हैं मैंने उनसे बात की तो बोले वो ऐसा ही होता है, थोड़ा ऊपर नीचे, ठीक है। तब मुझे उन्होंने बताया, सिर्फ उन्होंने मुझसे एक ही बात कही थी, अगर आप कोई नाली होती है, अगर आप उस नाली को कूदेंगे तो ठौर से कूद जाएंगे, फिर पीछे हटेंगे तब कूदेंगे, कोई बड़ी नाली होती है तब, ठीक है। तो मैंने कहा थोड़ा पीछे से हटकर अगर दौड़ के कूदेंगे तो उससे आराम से कूदा जाएगा। तो उन्होंने कहा कि ऐसा ही इसमें हिसाब है, अगर आप जब तक इसमें पैसे को निवेश नहीं करेंगे और वो पैसा आपका कहीं पर लगेगा नहीं, ठीक है, और उसमें वो फंड कम दिखेगा नहीं, तो वो आपका पैसा कैसे कमा के देगा, ठीक है। इसका मतलब यही होता है। तो इसमें आपको साफ साफ देखने को भी मिल रहा है कि अगर आप एक साल के लिए निवेश इसमें करते हैं तो 1 लाख पर आपको 46,000 रुपये का यहाँ पर प्रॉफिट होगा, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर जो कि गवर्नमेंट को आपको फिर बाद में देना होगा 10%, कहने का मतलब है 10% आपको यहाँ पर देना होगा। इसकी जो टर्म कंडीशंस हैं वो साफ साफ यहाँ पर लिखी भी हुई भी हैं, ठीक है। इसमें ऐड आ जाता है क्योंकि मैं तो आपको वेबसाइट पे समझा रहा हूँ, ठीक है।
तो यहाँ पर 10% देना होगा और उसके बाद में 1 लाख पर आपको छूट भी मिलती है, ठीक है। एग्जाम के तौर पर अगर आपके रुपए हो जाते हैं, ये अगर आपने इसमें 2 लाख रुपए यहाँ पर ऐड किए हैं, ठीक है, और लगभग 50% आपको मिल जाता है, यानी 50% का आपको यहाँ पर बैकअप मिल जाता है, यानी कि 50% का आपको यहाँ पर प्रॉफिट हो जाता है। तो कहने का मतलब रुपया हो जाता है आपका 3 लाख। 3 लाख में अब होगा एक साल के बाद अगर आपको पैसे की ज़रूरत पड़ रही है तो उस पैसे को अगर आप निकालना चाहते हैं तो 1 लाख रुपए की आपको छूट कर दी जाएगी उसमें, ठीक है। बचा 2 लाख। अब 2 लाख पे आपको यहाँ पर पैसे देने होंगे 10% के हिसाब से, तो 20,000 रुपये आपको उस गवर्नमेंट को टैक्स देना ही होगा। तो कहने का मतलब है आपको यहाँ पर 80,000 का प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। कहने का मतलब एक साल में। तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि एफडी में और आखिर mutual fund में कितना अंतर है, ठीक है। तो यही एक mutual fund का एक फंडा होता है, ठीक है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर ग्राफ वगैरह भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। फिलहाल तो यहाँ पर शो अभी यहाँ पर हो नहीं रहा है, ठीक है। अगर आप एकदम पैसे को यहाँ पर जमा करने नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ पर SIP शुरू कर सकते हैं। SIP का मतलब है कि आप 500-1000 रुपये पर मंथ यहाँ पर दे सकते हैं और आप छोटी छोटी अमाउंट देकर और आप एक बड़ी अमाउंट बना सकते हैं। तो वीडियो भी यहाँ पर लगभग 11 मिनट की हो चुकी है, ठीक है। तो बाकी की जो SIP की बातें हैं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। अगर आप चाहते हैं कि इस पर मैं एक कंप्लीट वीडियो बनाऊं तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं इस पर भी आपको एक कंप्लीट वीडियो बना दूंगा, ठीक है। और उस वीडियो में आप अच्छी तरीके से समझ जाएंगे कि आखिर यहाँ पर जो SIP का फंडा होता है वो क्या होता है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके मन में किसी भी प्रकार का कोई भी सवाल है, कोई भी कन्फ्यूजन है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।